So hello friends, this is Amresh Kumar and welcome to our YouTube channel Keep Learning with Amresh Kumar. Dear students, आज हम करने वाले हैं the ring of integer is ओए हाय तो गलत हो गया, हाँ दोबारा करें। So hello friends, this is Amresh Kumar and welcome to our YouTube channel Keep Learning with Amresh Kumar. Dear students, आज हम करने वाले हैं कि बेटा कोई भी रिंग ऑफ इंटीजर जो है वो principal ideal ring हमेशा बनेगा, ये हम प्रूव करने वाले हैं थ्योरम का। तो यहाँ पे group and ring chapter number six ideal and quotient ring को हम कर रहे हैं, और उससे पहले चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो बेटा आज हम करेंगे इसमें कि the ring of integer is always principal ideal ring. तो मैंने principal ideal ring की डेफिनेशन भी कराई थी बेटा, प्रीवियस वीडियो में मिलेगी आपको, जाके प्लेलिस्ट में आप देख सकते हैं। तो मैं बताऊंगा भी इसमें भी आपको। तो थ्योरम क्या है बेटा, the ring of integer, the ring of integer, ठीक है बेटा, ring of integer is principal ideal ring, ठीक है बेटा, शॉर्ट फॉर्म में लिख दिया principal ideal ring. तो इसका प्रूफ करते हैं बेटा, बिल्कुल सिंपल सा प्रूफ है, बने रहिए आप मेरे साथ। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बहुत मजा आने वाला है इसका प्रूफ, डेफिनेटली आपको समझ आएगा, पूरी वीडियो देखें आप। तो बेटा यहाँ पे मैं एक रिंग ऑफ इंटीजर लेके चलता हूँ। तो रिंग ऑफ इंटीजर को हम जेड से डिनोट करते हैं, तो मैंने कंसीडर कर लिया कि लेट जेड, ठीक है बेटा, जेड है be the ring of integer, इसको हम जेड से डिनोट करते हैं, रिंग ऑफ इंटीजर्स, ठीक है बेटा, under addition and under multiplication, वही आपकी जो सिंपली हम एडिशन और मल्टीप्लिकेशन करते हैं इंटीजर्स की। उसके बाद ये कह रहा है कि ये principal ideal ring होगा। देखो बेटा, कोई भी रिंग principal ideal ring कब होगा, देखो दो चीजें होती हैं, एक होता है बेटा principal ideal. अगर आपको ये देखना हो कि कोई भी, जैसे मैं पहले तो ये ले लेता हूं, चलो कि let S be any ideal of Z. मैंने क्या किया, देखो एक तो होता है सिर्फ principal ideal. Principal ideal का मतलब क्या होता है कि एस आपने अगर कोई जेड की ideal ली सपोज करो, तो इस एस ideal को principal ideal कब कहेंगे आप, जब ये एस किसी सिंगल एलिमेंट से जनरेट हो, ठीक है। बट यहां पे आपको प्रूव करना है इसको principal ideal ring. तो कोई भी रिंग principal ideal ring कब होगा, जब उसकी हर ideal principal ideal हो। मतलब यहां पे हम जेड की कोई भी ideal अगर लें तो वो हर ideal क्या बननी चाहिए, principal ideal बननी चाहिए चाहिए या अदर वर्ड्स में कहें तो जेड की हर ideal क्या हो, सिंगल एलिमेंट से जनरेट होनी चाहिए। Each and every ideal of Z must be principal ideal. तो principal ideal क्या कि वो सिंगल एलिमेंट से जनरेट हो। तो मैं इस जेड की कोई भी एक आर्बिट्रेरी, एनी आर्बिट्रेरी एस कोई ideal उठा लिया मैंने रैंडमली, तो मैं इस एस को ये दिखाऊंगा बेटा कि ये principal ideal है। तो जैसे एस को principal ideal दिखाया, ऐसे अगर मैं कोई भी ideal इसकी उठाता तो हर ideal इसकी principal ideal बन जाएगी। तो डायरेक्ट वहीं से कह देंगे हेंस जो रिंग ऑफ इंटीजर जेड है उसकी हर ideal principal ideal है तो वो क्या बन जाएगा, principal ideal ring बन जाएगा बेटा, ठीक है। तो हमने सिर्फ एम ये है कि एस जो है किसी सिंगल एलिमेंट से जनरेट हो जाए, ठीक है बेटा। वो कैसे करेंगे देखते हैं। तो एस मैंने कोई ideal लिए बेटा जेड की, अब मैंने क्या किया, सिंपली एस से अगर मैं ideal कह रहा हूं तो मैं ये कह सकता हूं बेटा देखो, then S with respect to plus is subgroup, is subgroup of Z. तो बेटा अगर एस ideal है जेड की तो एस जो है with respect to addition subgroup भी होगा जेड का, ये हमें ideal की प्रॉपर्टी से पता है। तो इसका मैं यूज कैसे करूंगा, देखो आप, अगर बेटा मैं कोई एलिमेंट ले लेता हूं आर्बिट्रेरीली, अगर मैंने कोई एलिमेंट लिया कि let A belongs to S, अगर मैं ए को एस से बिलोंग कराता हूं और ए एस है आपका सब ग्रुप अंडर जेड, तो ए का जो एडिटिव इनवर्स होगा माइनस ए, वो भी इसके अंदर एग्जिस्ट करता होगा। तो देन मैंने कहा कि which implies minus A is also belongs to S. इसको यहां दिखाने का मतलब क्या है मेरा, देखो ए बिलोंग कर रहा है एस में तो उसका माइनस भी एस में जाएगा, क्योंकि एस जो है आपका सब ग्रुप है अंडर एडिशन, कि अगर चार है एस के अंदर तो माइनस चार भी उसके अंदर होता है, उसका इनवर्स। तो बेटा अब देखो यहाँ पे, यहाँ पे क्या हम श्योरिटी दे रहे हैं कि अगर ए पॉजिटिव है तो तो ठीक है, अगर ए नेगेटिव भी हुआ मान लिया तो उस पर फिर हमने नेगेटिव अप्लाई किया तो इसका मतलब माइनस ए पॉजिटिव होगा। फॉर एग्जाम्पल अगर ए आपका माइनस फोर हुआ तो हमने यहाँ क्या कहा है कि ए तो है ही एस के अंदर, माइनस का ए बी एस के अंदर है, it means minus A apply करूंगा तो ये तो फोर हो जाएगा। तो मतलब मैं ये कह सकता हूं कि एस के अंदर पॉजिटिव एलिमेंट तो जरूर है, समझ आ रही बात। मैंने यहाँ पे ये श्योरिटी दी कि एस जो है पॉजिटिव एलिमेंट को कंटेन करता है। ये सब हम कर क्यों रहे हैं वो भी बताऊंगा मैं आपको, बने रहे मेरे साथ, समझ आने वाला है आपको हंड्रेड परसेंट क्यों किया। तो मैंने ये कह देता हूं बेटा कि which implies there exist at least, at least one positive element या पॉजिटिव इंटीजर, पॉजिटिव इंटीजर कह दो चलो, क्योंकि इंटीजर का ही सबसेट चल रहा है इंटीजर। तो मुझे ये श्योरिटी मिली कि बेटा यहाँ पे कम से कम एक पॉजिटिव इंटीजर जरूर होगा एस के अंदर, क्लियर। अब इसका मतलब क्या है, तो मैंने क्या किया देखो, नाउ मैंने लेट कर लिया, लेट एक सेट ले लिया बेटा एस प्लस के नाम से, जिसमें क्या है सारे के सारे पॉजिटिव इंटीजर डाल दिए जितने एस में हैं। S plus equal to S belongs to S, S के अंदर वो वाले स्मॉल एस जहां पे जो एस है वो पॉजिटिव है, एस इज पॉजिटिव इंटीजर। देखो यहां से क्या होगा मैं बता देता हूं आपको। एस प्लस मैंने एक ऐसा सेट लिया है जिसके अंदर एस के सारे के सारे पॉजिटिव इंटीजर जितने हैं वो एस प्लस में डाल दिए। अब मेरा एम ये रहेगा बेटा कि मैं इस एस को ना किसी पॉजिटिव एलिमेंट से जनरेट करके दिखाऊंगा। तो मैं देखो अब, अब हमें एक बात पता है कि अगर कोई सेट है जिसमें पॉजिटिव इंटीजर पड़े हैं, सपोज करो कोई सेट है टू थ्री फोर फाइव, इसमें पॉजिटिव इंटीजर है, तो इनमें सबसे छोटा एलिमेंट कौन सा है, टू। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर कोई पॉजिटिव इंटीजर्स का फाइनाइट सेट है हमारे पास तो उसका हम सबसे छोटा एलिमेंट ढूंढ सकते हैं। तो मान लिया इस सेट में बहुत सारे पॉजिटिव इंटीजर पड़े हैं तो उनमें से कोई छोटा भी होगा सबसे, तो मैंने मान लिया कि let B be the least positive integer. मैंने क्या किया बेटा, positive integer in S, S के अंदर से मैंने सबसे छोटा पॉजिटिव इंटीजर क्या मान लिया, बी मान लिया कि बी जो है वो सबसे छोटा इंटीजर है जो एस में है, इससे छोटा पॉजिटिव इंटीजर नहीं है एस में, ये मैंने मान लिया। अब मेरा एम ये रहेगा, वी क्लेम, ये हम क्लेम कर रहे हैं बेटा अपने आप से कि जो एस है ना वो इस बी से जनरेट हो जाए, ये हमने क्लेम किया, ऐसा प्रूफ करके दिखाएंगे। अगर ऐसा हो गया कि एस बी से जनरेट हो गया तो एस हो जाएगा प्रिंसिपल ideal. चूंकि एस आर्बिट्रेरी कोई भी ideal था वो principal ideal हो गया, तो फिर हम डायरेक्ट जेड को क्या कह देंगे, principal ideal ring कह देंगे बेटा, ठीक है। तो अब मेरा एम रहेगा कि एस को मैं बी से जनरेट दिखाऊं, ठीक है। अब देखो एस को बी से जनरेट दिखाना मतलब क्या, आप ये दिखाओ कि भाई एस का हर एलिमेंट बी का मल्टीपल लिखा जा रहा है। एस में से कोई भी एलिमेंट लिख रहे हैं, ले रहे हैं अगर आप, तो वो बी का मल्टीपल लिखा जा रहा है। तो मैंने क्या किया बेटा, थोड़ी देर के लिए इसको प्रूफ करने के लिए एस ले लिया एस से, समझ आ रही है बात, एस ले लिया एस से, तो मैं इस एस को ना क्या दिखाऊंगा, b into something, b into some positive integer मैं इसको दिखाऊंगा, या नेगेटिव इंटीजर, कि एस इक्वल को मतलब ऐसा दिखाना पड़ेगा मुझे कि एस को मैं ऐसे दिखाऊं बी इंटू सम इंटीजर। अगर ऐसा हो गया तो एस लिया एस से, तो एस बी का मल्टीपल लिखा जा रहा है, इसका मतलब एस जो है वो बी से जनरेट हो रहा है। मतलब एस में कैसे एलिमेंट आएंगे मैं समझा देता हूं आपको, बी इंटू समथिंग और बी मतलब सारे जो एलिमेंट होंगे वो ऐसे ही होंगे बी के मल्टीपल, समझ आ रही है बात। तो एस को मुझे बी इंटू समथिंग दिखाना पड़ेगा, तब हम कह सकते हैं कि एस बी से जनरेट हो रहा है। देखो ये कैसे, अब मैंने एस एस से लिया, बी सबसे छोटा इंटीजर है, तो मैं क्या करा रहा हूँ यहाँ पे डिवीजन एल्गोरिथम लगाते हैं। डिवीजन एल्गोरिथम हम वहाँ पे लगाते हैं जहाँ पे हम इंटीजर्स के केस में काम कर रहे हो। तो दो इंटीजर्स हैं बेटा, एक है एस अभी थोड़ी देर के लिए, एक है बी। क्लियर, सभी समझ आ गई बात। तो मैं क्या कर रहा हूँ बेटा, एस को बी से डिवाइड करा रहा हूँ थोड़ी देर के लिए। मैंने क्या किया इस, क्योंकि बी मेरा सबसे छोटा इंटीजर है तो हो सकता है एस बड़ा हो, तो मैंने छोटे नंबर से एस को डिवाइड कराया। होगा क्या, डिवीजन एल्गोरिथम क्या कहते हैं, जब भी दो इंटीजर को डिवाइड कराते हैं तो कोई ना कोई quotient मिलेगा और कोई ना कोई रिमाइंडर मिलेगा भाई। डिवीजन एल्गोरिथम ये भी कहती है आपको कि फिर एस को कैसे लिख सकते हैं आप, बी क्यू प्लस आर ऐसे लिख सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल देखो मैंने यहाँ पे एट ले लिया बेटा, इसको थ्री से डिवाइड कराया, ठीक है, तो क्या हो गया, थ्री टू जा सिक्स और ये बचा आपका टू रिमाइंडर। तो इसको आप थोड़ा और सिंप्लीफाई करने के लिए इसको आप ले लो टेन, ठीक है। अब यहाँ पे आप कर लो थ्री थ्री जा, थोड़ा इजीली समझ आ जाएगा, थ्री थ्री जा नाइन और वन आ गया रिमाइंडर। तो देखो आप इस टेन को क्या लिख सकते हो, ten equal to three into three, तो थ्री इंटू थ्री और प्लस रिमाइंडर, ऐसे लिख सकते हैं आप, ऐसे लिख सकते हैं। तो मैंने यहाँ भी तो यही किया है कि ये क्या है हमारा डिवाइजर, तो divisor is equal to, sorry dividend है हमारा ये, तो dividend S equal to B into Q, B into Q plus remainder. देखो ten equal to three into three और प्लस ये वन रिमाइंडर। अब आपको एक बात और पता है कि जो रिमाइंडर होगा बेटा, रिमाइंडर क्या होता है, या तो वो जीरो होगा, तो या तो वो जीरो के इक्वल आएगा, या जीरो से बड़ा होगा, या इस बी से जिससे डिवाइड कर रहे हैं उससे छोटा होगा। मतलब रिमाइंडर अगर यहाँ चार आ जाता तो मैं तीन से फिर से डिवाइड करता, जब तक डिवाइड करते जब तक तीन से छोटा ना हो या जीरो ना हो, तो मैं, मुझे आर के पास एक प्रॉपर्टी पता है कि आर जो है वो या तो जीरो होगा या जीरो से बड़ा होगा और बी से कम होगा जिससे डिवाइड कर रहे हैं। आगे चलते हैं बेटा, अब यहाँ से मैं कैसे लगाता हूँ देखो, अब आपको एक बात पता है बेटा कि जो एस है वो मैंने कहाँ से लिया है, एस से लिया है। नाउ देखो बेटा बी कहाँ पे बिलोंग करता है, बी क्या है आपका, बी हमने कोई ना कोई डिवाइजर लिया है, बी जो मुझे श्योरिटी है, B be the positive integer, B integer है तो ये कहाँ से है, ये जेड से है, जो रिंग है, मतलब जो रिंग है हमारा ओवरऑल बी वहां से है। और क्यू ये कह सकते हैं आप, जो क्यू है वो कहाँ से है आपका, क्यू आपका कोई ना कोई क्वोशंट है, तो क्वोशंट भी कोई ना कोई इंटीजर ही होगा, तो क्यू है आपका जेड से। अब एक बात मैं बता देता हूं आपको यहाँ से, बी के पास एक और प्रॉपर्टी है, मैंने एस को क्या लिया है, B be the least positive integer in S, मतलब बी को भी हमने एस से ही लिया है, तो मैं यहाँ पे इसको लिखूंगा बी बिलोंग्स टू एस, क्योंकि मुझे इसका यूज जेड से तो है ही है, साथ के साथ ये भी तो लिखा है B be the least positive integer in S. तो यहां से अब देखो ideal होने का यूज करो, भाई एस क्या है, कोई ideal है जेड की, तो ideal क्या कहते हैं कि रिंग का एलिमेंट बी और इंटू क्यू, रिंग का एलिमेंट राइट साइड में रखा है जिसको ideal कह रहे हैं एस को, उसका एलिमेंट लेफ्ट साइड में रखा है, तो राइट ideal भी होगी ये, तो ये एस में बिलोंग करेगा बेटा। इसका यूज क्या होगा देखो, अब आप देखो मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, यहाँ से इसको क्या लिख सकता हूँ मैं, एस बी क्यू को मैं लेफ्ट साइड ले आया इक्वल टू आर। अब देखो बेटा एस एस से है, बी क्यू भी एस से है, दो एस के नंबर, दो एस के एलिमेंट, एस है सब ग्रुप, तो इन दोनों का डिफरेंस भी कहाँ जाएगा, एस में ही जाएगा, क्योंकि एस सब ग्रुप है। ये ऐसे सोच लें कि बी क्यू एस में है तो माइनस बी क्यू भी एस में जाएगा, तो S plus minus B Q ये भी कहाँ जाएगा, एस में जाएगा। अब आप ये देखो जब ये एस में है तो ये तो आर के इक्वल है, तो इसका मतलब हम कहेंगे कि आर भी एस में है। लेकिन अगर आपने ये कह दिया कि आर एस में है, क्या आर एस में हो सकता है? देखो बेटा ध्यान से आप, यहां आर जो है ना बी से लेस है, और ये कह रहा है कि बी से छोटा नंबर एस में जा रहा है। आपने तो क्या लिया भाई, B be the least positive integer, B ही वो सबसे छोटा इंटीजर है जो एस के अंदर है, मतलब एस के अंदर बी से छोटा कोई इंटीजर है ही नहीं, यहाँ मान के चले हैं, यहाँ हमने कंसीडर किया है। और यहाँ कह रहे हैं कि बी से छोटा आर एस में जा रहा है, इसका मतलब ये क्या है, एक कॉन्ट्राडिक्शन है। समझ आ रही बात? इसका अब आर बी से छोटा इसका मतलब हो नहीं सकता, जब आर बी से छोटा नहीं हो सकता तो इसका मतलब क्या है, आर जो है वो जीरो के इक्वल है, तो इसका मतलब which implies R equal to zero. लेकिन अगर आर जीरो के इक्वल हो गया तो एस क्या बचा, एस तो सिर्फ बी क्यू बचा। तो मैं क्या चाहता था कि एस जो है ना कैसा दिखे, बी इंटू सम इंटीजर दिखे, तो एस जो है बी का मल्टीपल दिख रहा है, इसका मतलब जो एस है उसका हर एलिमेंट बी का मल्टीपल दिख रहा है, इसका मतलब जो एस है वो क्या हो गया बेटा, वो प्रिंसिपल ideal हो गया। तो जैसे एस principal ideal हुआ ऐसे ही इसका हर ideal principal ideal हो जाएगा। Hence we can say that Z be the principal ideal ring. तो अगर बेटा कोई डाउट है आपको तो मुझे कमेंट करके बताएं, वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। तब तक के लिए बेटा जय हिंद जय भारत, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद जय Bharat and thank you so much.